डोम्बिवली वेस्ट का शिवाजी नगर ये है आपका नया निवास एक भव्य तीन विंग साथ मंजिला टौवर यहां दो और चार वीलर के लिए परियाप्त पार्किंग की सुविधा है ताकि आपकी हर जरूरत का ध्यान रखा जा सके ये केवल एक टौवर नहीं बलकि एक सुरक्षित और आराम दायक जीवन का प्रतीक है अब चलिए अंदर चलते हैं 600 स्क्वाइर फीट बिल्ट अप एरिया और 400 स्क्वाइर फीट कार्पेट एरिया में फैला हुआ यहां फ्लैट आपके और आपके परिवार के लिए बेमिसाल है देखिए इस लिविंग रूम की खुली जगह जहां हर सुबह की धूप आपकी जिन्दगी को रौशन करेगी यह वह जगह है जहां आपका परिवार हर पल को यादगार बनाएगा यह प्रोजेक्ट केडी एमसी और महारेरा से रजिस्टर्ड है यानि आपके नए घर का हर कानूनी पहलू साफ और स्पष्ट है सिर्फ पांच साल पुरानी इस रजिस्टर्ड सोसाइटी में आपके परिवार का भविश्य पूरी तरह सुरक्षित है यह सोसाइटी विविधताओं से भरी हुई है मराठी, साउथ इंडियन, गुजराती सब मिलकर बनाते हैं एक मजबूत और सहायक समाज और यह है आपका किचन आधुनिक सुविधाओं से सुसजित ड्राइ एरिया और परियाप्त स्टोरिज स्पेस के साथ नहीं करना पड़ेगा यह आपके जीवन की हर छोटी बड़ी जरूरत का ध्यान रखता है लोकेशन की बात करें तो यह फ्लैट, डोमबिवली, वेस्ट स्टेशन से सिर्फ दो किलोमीटर की दूरी पर है स्टेशन तक पहुँचने के लिए आप सिर्फ 15 से 20 मिनट की पैदल दूरी तै कर सकते है या सिर्फ 15 रुपए प्रतिव्यक्ति में शेरिंग आटो की सुविधा का लाब उठा सकते है यह है आपका बेडरूम, जिसमें एक निजी बालकनी है यहाँ आप हर शाम को सुकून से बैठ सकते है और अपने दिन की थकान मिटा सकते और सबसे अच्छी बात, यह सब आपके बजट में है इस फ्लैट की कीमत सिर्फ 38 रुपए है और यह कीमत मोल भाव योग्य है आपको केवल 5 से 6 लाख रुपए का डाउन पेयमेंट करना होगा और 90 प्रतिशत तक बैंक लोन की सुविधा भी उपलब्ध है यह मौका चूकिये मत यह आपके जीवन का सबसे अच्छा निवेश हो सकता है तो इंतजार किस बात का? इस खूबसूरत फ्लैट को देखने के लिए अभी हमें कॉल करें और हाँ हमारे चैनल को लाइक, शेर, सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूले ताकि आप और भी बहतरीन प्रॉपर्टी के बारे में जान सकें धन्यवाद और आपका नया घर आपकी एक कॉल की दूरी पर है आपकी हर जरूरत का ध्यान रखते हुए हम आपको सबसे अच्छा घर दिलाने का वादा करते हैं ज्यादा जानकारी के लिए तुरंट संपर्क करें जे पर दह करियां जानकारी के लिए सबसे आपके लादा का वादा या जापका यास है जानस्मैं जास्ग तुर्टी के था.